हेलो गुड मॉर्निंग टू कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं इकाई चार, जिसका नाम है परिवहन संचार एवं व्यापार। डिटेल समझेंगे इस चैप्टर को, बहुत सारी चीज़ें जानने के लिए मिलेगा। और जो एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम में इससे पहले भी इसमें से क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन पूछे हुए हैं, जैसे कि रेलवे जोन जो है था सोलह जोनों में बटा हुआ भारतीय रेलवे जोन को, उसमें से जो पूर्व मध्य रेलवे जोन जो है हाजीपुर का, इसी में से मिलेगा। और सारे बहुत सारे जैसे पाइपलाइन था इलाहाबाद टू हल्दिया, उस सारे वाला क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं, जो सारे किताब इसमें से इस चैप्टर से मिलेंगे। इस चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। तो सबसे पहले इस लिखा हुआ ऊपर में देखेंगे चैप्टर का नाम परिवहन संचार एवं व्यापार। परिवहन मतलब क्या होता है? यातायात का साधन, आने जाने का साधन। जैसे परिवहन या तो रोड से जा सकते हैं, पानी पानी के रास्ते जहाज़ों वगैरह नाव से जा सकते हैं, और या हवाई हवाई जहाज़ से वायुयानों से जा सकते हैं। तीन तरह से परिवहन है। संचार मतलब होता है इन्फॉर्मेशन को इधर उधर पहुँचाना, जिस प्रकार से संचार पहुँचता हो, ठीक है है ना। गाँव में पहले देखते होंगे, गाँव के लोग संचार करते थे कि संचार नहीं मिल रहा है, यानी मैसेज इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रहा है, है ना। तो संचार मतलब होता है इन्फॉर्मेशन को पहुँचाना इधर से उधर। व्यापार मतलब बिजनेस, सबको ही जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ ऊपर में आएंगे तो सेकंड में देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ पंजाब में पैदा होने वाला गेहूँ, पश्चिम बंगाल में उप-, उपजने वाला चावल और धनबाद में खनन किए जाने वाला कोयला, महाराष्ट्र में पैदा होने वाला कपास। ये क्या लिखा हुआ है एक्चुअली में क्या है ना, ये सारी चीज़ें इन जगहों पर सबसे ज़्यादा उगाए जाते हैं या सबसे ज़्यादा इनकी, इनकी उत्पादन होती है। जैसे कि गेहूं सबसे ज़्यादा है कहाँ भैया, तो पंजाब में, ठीक है। और चावल कहाँ है सबसे ज़्यादा, तो पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है या उपजाया जाता है, ठीक है। कोयले की खनन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, धनबाद यानी झारखंड में होता है। कपास सबसे ज़्यादा खेती कहाँ होती है, तो महाराष्ट्र में होती है। और उसके साथ गन्ना पूछिएगा तो उत्तर प्रदेश। ये सारी चीज़ें क्वेश्चन खूब पूछते रहता है, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे हेडिंग दिया। आगे आएंगे तो यहाँ लिखा परिवहन के प्रकार। तो परिवहन के प्रकार नीचे देखेंगे। पहली बात यहाँ परिवहन का दिया हुआ है कि उदाहरण एग्जाम्पल, दो स्थानों के बीच की आवागमन के लिए, आवागमन मतलब तो आने जाने के लिए, ठीक है, परिवहन साधनों की आवश्यकता होती है। मतलब एक जगह से दूसरे जगह आने जाने के लिए क्या होगा, परिवहन की साधनों की आवश्यकता होती है। अब ये परिवहन जो होता है संचार के साधन और सामाजिक आर्थिक व्यवस्था की धमनियाँ है। मतलब क्या है, एक तो संचार का साधन है और आर्थिक सामाजिक व्यवस्था की धमनियाँ, यानी कि आपको आर्थिक मतलब क्या होता है, पैसा कमाने के उद्देश्य से, ठीक है, बेचने के उद्देश्य से, ठीक है, एक समाज को दूसरे समाज को जोड़ने के उद्देश्य से सामाजिक हो गया। तो आपको व्यापार करना, बिजनेस करना है तो रोड सही रहेगा तभी नहीं कीजिएगा, आने जाने का साधन होना चाहिए, है कि नहीं है। अब नीचे लिखा है परिवहन के प्रकार, तो पहले ही बोला हूँ परिवहन के प्रकार यानी सड़क मार्ग से, या तो अब यहाँ दिया सड़क मार्ग, एक रेल मार्ग दे दिया, जल मार्ग दे दिया, वायु मार्ग दे दिया और पाइपलाइन, ये चीज़, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। और पाइपलाइन वाला क्वेश्चन जो है एक बार पूछा हुआ था और रेल मार्ग वाला भी क्वेश्चन पूछा हुआ था, रेलवे जोन वाला, जो कि मैं शुरू में आपको बताया था, ठीक है। तो इन सब क्वेश्चन खूब आते हैं, याद रखिएगा। तो ये सबको एक एक करके जानेंगे लोग सड़क मार्ग के बारे में, है ना, कि सड़क मार्ग कौन कौन सा सड़क मार्ग होते हैं। तीन तरह के एक्चुअली में सड़क होते हैं, है ना। एक तो आपका जो राष्ट्रीय लेवल का सड़क होगा जो एक राज्य से दूसरे राज्य को जुड़ेगा, उसके बाद एक दूसरा होगा राज्य के अंतर्गत होगा जो एक जिला से जिला मुख्यालय के दूसरे जिला मुख्यालय जुड़ेगा, और एक अंदर में हो जाएगा जो जिला के अंदर हो जाएगा, जो क्षेत्रीय लेवल पर हो जाएगा। तो सारी सड़कों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखेंगे सड़क मार्ग किसे कहते हैं। सड़क मतलब क्या होता है, सड़क मार्ग परिवहन सामान्य और सुलभ एवं सुगम साधन है, मतलब सबसे सामान्य सबसे ईजी वे जो रास्ता कहा जाए या रूट जो कहा जाए वो सड़क मार्ग है। उसके बाद से थोड़ी सी बड़ी सड़क मार्ग में मतलब बड़ी परिवहन में देखेंगे तो उसके बाद आ जाएगा रेलवे, उससे बड़ा देखेंगे तो एयरलाइंस, ठीक है। तो ये धीरे धीरे बढ़ते जाता है। उसके बाद हवाई जहाज़ है, सबसे बड़ा हो जाता है हवाई जहाज़, सॉरी पानी जहाज़, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा सामानों को अगर ले जाना है तो पानी जहाज़ का ही सहारा लिया जाता है, ठीक है। तो सब चीज़ के बारे में एक एक करके समझेंगे। यहाँ देखेंगे लिखा है कि लगभग 33 लाख किलोमीटर लंबी सड़कें के साथ भारत विश्व में सर्वाधिक सड़क जाल वाले देशों में से स्थान रखता है। तो एक्चुअली में लिखा है भारत विश्व में सबसे ज़्यादा, लेकिन अभी सेकंड नंबर में है, क्योंकि अमेरिका जो है फर्स्ट नंबर में है सड़कों के जाल बिछाने में। भारत जो है कितने नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है। हालांकि दिया हुआ है कि, किताब के अनुसार तो इसको फर्स्ट नंबर मान सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन भी इसी के हिसाब से देता है, ठीक है। तो 33 लाख किलोमीटर लंबी सड़कों के साथ भारत क्या है, विश्व में सर्वाधिक जाल बिछाने वाला देश में स्थान रखता है, ठीक है। दूसरा देखेंगे ग्रैंड ट्रंक रोड का दिया है, इसको जीटी रोड बोला जाता है, GT road, grand trunk road, ठीक है। जीटी रोड ये किसने बनाया था, तो याद रखिएगा शेर शाह सूरी ने बनवाया था। और ये जो रोड की बात कर रहा है इसमें क्या दिया हुआ था, इसको देखते हैं। ग्रैंड ट्रंक रोड की देश की सबसे पुरानी सड़क है। शेर शाह सूरी द्वारा निर्मित ये सड़क कोलकाता से कहाँ जाती है, अमृतसर, कोलकाता टू अमृतसर। इस, इसका मतलब हो गया कोलकाता अपना देखेंगे तो इस साइड में आ जाता है कोलकाता, ठीक है। ये हो गया हम लोग का कोलकाता, यहाँ पर और कर रहा है कोलकाता से अमृतसर, यानी कोलकाता से यहाँ बिहार जाएगा, बिहार के बाद यूपी जाएगा, यूपी से होते हुए आपका चला जाएगा दिल्ली एनसीआर से होते हुए चला जाएगा, है ना, अमृतसर पंजाब का, ठीक है। तो कोलकाता टू अमृतसर जाने वाली जो सड़क है, ठीक है ना, ये कौन सी सड़क है, तो जीटी रोड है। और जीटी रोड को ही एन एच टू भी कहा जाता है, याद रखिए N H two, national highway two, देखिए नीचे लिखा भी हुआ है, है ना, अमृतसर दिल्ली, और उसके बाद इसे एन एच वन तक कहा, दिल्ली टू कोलकाता, इसको है ना दिल्ली टू कोलकाता बोलेंगे एन एच टू, और अमृतसर से दिल्ली, यानी कि देखिए यहाँ से कोलकाता से आया और कोलकाता से दिल्ली तक गया, कोलकाता से दिल्ली तक गया तो क्या बोलेंगे, एन एच से टू बोलेंगे, क्या बोलेंगे, टू बोलेंगे। और फिर कोलकाता से अमृतसर गया तो अमृतसर गया तो इसको क्या बोलेंगे, एन एच वन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, एन एच वन बोलेंगे। और अमृतसर से भी आगे जाता है श्रीनगर तक, वहाँ बोलते हैं एन एच वन का ए बोला जाता है, ठीक है, श्रीनगर तक जब जाता है तो इस तरह सड़कों का पूरी जाल है। और ये जो है ना, ये जो कोलकाता टू दिल्ली आया हुआ ये एन एच टू हो गया, और यहाँ से फिर नीचे आता है ये आ, क्या बोलते हैं इसको, मुंबई तक आता है, मुंबई से फिर जाता है आपका चेन्नई तक, चेन्नई से फिर वापस मिल जाता है कोलकाता, तो इसको स्वर्णिम चतुर्भुज बोलते हैं, जो आगे की आएगा आपको, हालांकि मैं बताऊंगा, ठीक है। देखिए अमृतसर से कारगिल एन एच ए वन का ए यहाँ पर आपको देख सकता है लिखा हुआ है, ठीक है। तो वही ये ग्रैंड जीटी रोड ही है जो वहाँ तक फैला हुआ है, उसका नाम अलग अलग जगहों पर अलग अलग रख दिया गया है। अब देखेंगे भारत में सड़कों का विकास देखेंगे तो आपसे भी पढ़े होंगे प्राचीन काल में कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में सड़कें जो थी बहुत ज़बरदस्त थी, समकोण ऐसी सड़कें बनी हुई थी, पूरी तरह से 90 डिग्री के एंगल पर कटी हुई थी, ज़बरदस्त सड़कों का शुरू से ही हम लोग यार हम लोग की तरफ में ना मतलब भारत में सड़कों का जाल जो है बहुत बेहतरीन तरह से था, ठीक है। उसके बाद आएंगे नीचे में लिखा हुआ कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम स्वतंत्र संग्राम में रेलगाड़ी के पूरक रूप में सड़कों का विकास अंग्रेजों के अंग्रेजी शासकों ने किया था। मतलब अंग्रेज जो थे ना रेलगाड़ी का भी विकास कर रहे थे, रेलवे का भी विकास बहुत ज़्यादा कर रहे थे और साथ साथ में सड़कों का विकास कर रहे थे, इसलिए नहीं कि भारतीयों को हेल्प हो सके, इसलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में सामान लूट के ब्रिटेन ले जाया जा सके, इसलिए अंग्रेज खूब सड़कें बनवा रहे थे, खूब रेलवे लाइन को बिछा रहे थे।
ठीक है। हालांकि जब अंग्रेज यहाँ से गए तो उसका हम लोग का फ़ायदा मिला, ठीक है, उन चीज़ों का हम लोग उस चीज़ों का अपने काम में यूज कर सके। उसको देखेंगे तो यहाँ लिखा है स्वतंत्रता के पूर्व देश में सड़कों के विकास के लिए नागपुर सड़क योजना के तहत उल्लेखनीय प्रयास किए गए। तो स्वतंत्रता से पहले सड़कों को बिछाने के लिए कौन सी योजना थी, तो नागपुर सड़क योजना थी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद देखेंगे तो लिखा हुआ स्वतंत्रता प्राप्ति के समय लगभग 2.42 लाख कच्ची सड़कें और 1.46 लाख पक्की सड़कें थी, यानी 2.42 है, आई थिंक 2.42 है, ठीक है, साफ नहीं दिख रहा है, 2.42 ही होगा, ठीक है। और ये क्या है, तो कच्ची है, क्या भैया, तो कच्ची सड़कें की बात की जाइए। और पक्की सड़क कितना है, तो 1.46 है पक्की सड़कें, और ना ये क्या कौन सी है, तो पक्की सड़कें है 1.46। दोनों का ऐड करेंगे तो 6 8 हो जाएगा, 4 4 8 हो जाएगा और थ्री हो जाएगा। तो यानी दो, दोनों तरह की अगर सड़कें देखा जाए तो भारत में कुल सड़कें पक्की और कच्ची मिलाकर three point eight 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 lakh kilometre थी। क्या थी, तो एट एट लाख किलोमीटर थी, ठीक, याद रखिएगा, है ना। तो जो पक्की सड़कें वो क्या थी, कम थी, 1.46 लाख किलोमीटर थी आज़ादी के समय में बात कर रहा है, आज़ादी जैसे हम लोग स्वतंत्रता प्राप्ति उस समय। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्वेश्चन आने की संभावना बन सकती है कि आज़ादी के समय हमारे भारत में सड़कों की कुल पक्की सड़कें कितनी थी, तो 1.46 लाख किलोमीटर था, और कच्ची सड़कें कितनी थी, तो 2.42 लाख किलोमीटर था, ठीक है। दोनों ऐड कर देंगे तो 3.88 लाख किलोमीटर हो जा रहा है, ठीक है। आगे आएंगे, अब यहाँ एक एक करके दिखाया, 50 में 51 तक 4 लाख किलोमीटर तक हो गई थी, तो ये उतना हमें नहीं लग रहा है कि 2001-2 में इसका 24 लाख हो गया, 6-7 में 33 लाख हो गया, ठीक है। तो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, है ना। उसके बाद यहाँ पर जैसे स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है ना, तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का बता ही दिया कि ये Delhi to Mumbai, Mumbai to Chennai, Chennai to Kolkata, Kolkata से फिर पुनः दिल्ली, इसी को बोला जाता है स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग, ठीक है। अब यहाँ पर दे रहा है कि है ना राज ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना जो जो सड़कों को बनाने के लिए रहता है मजदूरों के लिए, वो सब की बात कर रहा है, ठीक है। मनरेगा जिसको बोलते हैं लोग, ठीक है, इंदिरा गांधी वाला जो रोजगार योजना। उसका देखेंगे प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत 500 आबादी वाले बस्तियों में सड़क है ना, ग्रामीण सड़क योजना जो बनाया जा रहा है, यानी ग्रामीण सड़क योजना, तो गांव में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना कहाँ गांव, मतलब हर एक गांव में सड़क बनाया जाएगा। किन क्षेत्रों की बात कर रहा है, जिन क्षेत्रों में 500 की आबादी वाले बस्तियों में भी सड़क जोड़ने की योजना, यानी कि जिस गांव में 500 भी लोग रहते हैं, 500 भी लोग रहते हैं, तो उस गांव में क्या होगी, सड़क बनना अनिवार्य है, जरूरी है, ठीक है। उसके बाद लिखा है यहाँ प्रादेशिक वितरण, प्रादेशिक वितरण यानी प्रदेशों में वितरण की बात कर रहा है। तो देखेंगे तो पक्की सड़कों के मामले में की दृष्टि में देश में महाराष्ट्र क्या प्रथम स्थान पर है, याद रखिएगा, आज भी प्रथम स्थान में, पहले भी प्रथम स्थान पर था। महाराष्ट्र जो है पूरे देश में प्रथम नंबर पर है, क्या है, पक्की सड़कों के मामला में। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है एग्जामों में और आने की संभावना भी बन सकती है। उसके बाद देखेंगे तो उत्तर प्रदेश और उड़ीसा, यानी पहले नंबर महाराष्ट्र, दूसरा में उत्तर प्रदेश, तीसरे में उड़ीसा है सड़कों के जाल के मामले में पक्की सड़कों की बात कीजिए, ठीक है।
है ना। उसके बाद देखेंगे तो पक्की सड़कों का सबसे कम मामला है क्या है, तो लक्षद्वीप में। सबसे कम क्या है, तो लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप में अभी लक्ष्य पूरा नहीं हुआ, सबसे कम रहा सड़क के मामले में, क्योंकि पहाड़ी इलाका है, पथरीली इलाका है, है ना। वहाँ पर लक्षद्वीप में जाएंगे तो प्रवाल भित्तियों द्वारा, ये छोटे छोटे प्रवालों द्वारा बने गए द्वीप है, बहुत सारे अलग अलग द्वीपों से मिलकर बना हुआ लक्षद्वीप। उसके बाद कह रहा है कि जनसंख्या घनत्व के मामले से देखा जाएगा तो केरला जो है प्रथम स्थान है, यानी कि जनसंख्या जनसंख्या कह रहा हूँ सड़कों घनत्व के मामले में। सड़कों घनत्व मतलब क्या होता है ना कि खूब सड़क है, दुनिया भर की सड़क मिलेगी, तो इस मामले में क्या है तो केरल एक नंबर में है, ठीक है। उसके बाद आएंगे नीचे ये गलो, देखिए उत्तर भारत में सड़कों का सर्वाधिक थे। अब उत्तर भारत का सिर्फ बात किया जाए तो पंजाब आ जाएगा घनत्व के मामले में, लेकिन पूरे भारत में केरला था, ठीक है। घनत्व के मामले में घनत्व फिर से दोबारा बोल रहा हूँ आप सभी को, घनत्व मतलब होता है कि एक मतलब किसी भी जगह में ढेर सारी सड़क होना, मतलब इतना घना सड़क हो जाना कि उसको बोलेंगे घनत्व ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो दक्षिण भारत में या पूरे भारत में घनत्व के मामले में केरला आगे है और सिर्फ उत्तर भारत में पंजाब घनत्व के मामले में आगे है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद से क्रमशः उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल है घनत्व के मामले में दूसरे नंबर में उत्तर प्रदेश, तीसरे नंबर में पश्चिम बंगाल है घनत्व के मामले में, ठीक है। उसके बाद पूर्वोत्तर राज्यों में देखेंगे, उत्तर पूर्वी राज्यों में देखेंगे तो दृष्टि से त्रिपुरा एवं नागालैंड जो है और दूसरे, यानी त्रिपुरा प्रथम स्थान पर और नागालैंड जो है दूसरे स्थान पर, यानी पूर्व पूर्वोत्तर राज्यों में देखा जाएगा तो सबसे ज़्यादा सड़कें कहाँ मिलेगी आपको, मिलेगी त्रिपुरा में, और उसके बाद सेकंड नंबर पर नागालैंड मिलेगी, ठीक है। अब केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक जो घनत्व जिसका है कहाँ का है भैया, तो चंडीगढ़ का है। अब केंद्र शासित की बात किया जा रहा है तो उसमें सड़कों का घनत्व सबसे ज़्यादा कहाँ का भैया, सड़कों का घनत्व है चंडीगढ़ में। पूरे देश में पूरे देश में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व, अब पूरे देश की बात किया जाए, केंद्र शासित के ना बात किया जाए, यानी पूरे देश में बात किया जाए कि ना कौन सा जगह है जहाँ पर सड़कों का घनत्व बहुत ज़्यादा है, चाहे वो केंद्र शासित हो चाहे राज्य हो, इस तरह देखेंगे तो वो हो जाएगा दिल्ली। दिल्ली में सड़कों का जाल बहुत ही ज़्यादा है, इस बात की याद रखिएगा। राज्य के मामले में केरला आ गया था ना, घनत्व के बोल रहा हूँ, घनत्व, ठीक है। ऐसे तो सड़क ज़्यादा थे वो तो महाराष्ट्र में, दूसरा उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इस बात को आप लोग नोट डाउन करके रखिएगा, ठीक है। अब ये सड़कों का प्रकार, पहला सड़क जो होता है राष्ट्रीय सड़क होता है जो देश के एक, एक राज्य को दूसरे राज्य को जोड़ेगा। राज्य की सड़क जो राज्य के अंदर होता है, जिला सड़क जो जिला के अंदर होता है, ग्रामीण सड़क जो गाँव में होता है, ठीक है। अब राष्ट्रीय सड़क में क्या है भैया, तो वो प्रांतों यानी प्रांतों को आपस में जोड़ता है। इसका मतलब प्रांत मतलब होता है राज्य को, किसको भैया, तो राज्य को, विभिन्न प्रांतों को यानी विभिन्न राज्यों को आपस में जोड़ता है, ठीक है। अब इस दृष्टि से राष्ट्रीय राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या यानी एन एच सेवन उल्लेखनीय है, देश का सबसे लंबा राजमार्ग। तो याद रखना एन एच सेवन जो होता है, एन एच सेवन सबसे लंबा राजमार्ग है। अब क्वेश्चन पूछेगा ये कहाँ कहाँ से गया, तो बनारसी, जबलपुर, नागपुर, हैदराबाद, हैदर, हैदराबाद, बेंगलुरु एवं मुंबई होते हुए कन्याकुमारी तक गया। और यही क्वेश्चन पूछता है बनारसी टू कहाँ तक गया है, तो कन्याकुमारी, बनारस टू कन्याकुमारी तक कौन गया, एन एच सेवन। देखिए मन चाहिए बनारस से आया, बनारस आते हुए ये पहुँचे कहाँ पर, कन्याकुमारी तक। इस ये कौन सा है, तो N H N H N H seven यानी जो भारत की सबसे लंबी सड़क मार्ग है, ठीक है, जो बनारस से जबलपुर, नागपुर, हैदराबाद, बेंगलुरु और मदुरई होते हुए कन्याकुमारी पहुंचता है, जिसकी लंबाई देखेंगे तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है दो हज़ार तीन सौ उनहत्तर किलोमीटर या तेईस सौ उनहत्तर किलोमीटर। याद रखिए गंगा की लंबाई जो है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर पूरे भारत में है, ठीक है।
उसी से थोड़ा सा कम है ये बनारसी टू कन्याकुमारी जो कि सड़क मार्ग जो है एन एच सेवन जो सबसे लंबी है तेईस सौ उनहत्तर। इसलिए याद कराया कि यहाँ से डाटा को आप इसको पकड़ लीजिएगा, ठीक है। और ऐसे भी आप अगर इसको याद करना चाहेंगे तो डायरेक्ट दो तीन छः नौ ऐसे का याद कर सकते हैं, दो तीन और छः नौ, ठीक है। उसके बाद आएंगे तो देश में कुल दो सौ अट्ठाईस राष्ट्रीय राजमार्ग है जिनकी लंबाई जो है, अब ये दो सौ अट्ठाईस नहीं है, बहुत ज़्यादा हो गया, तो इतना ही अगर दिया हुआ तो याद कर लीजिएगा कि वो क्वेश्चन तो हालांकि नहीं पूछना चाहिए क्योंकि पुराना डाटा है, कैसे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग में एकल लेन वाला बत्तीस परसेंट है, दुई लेन वाला छप्पन परसेंट और चार या आठ लेन वाला बारह परसेंट, यानी चार या चार छः आठ लाइन वाला जो है ये हमारे यहाँ भी थोड़ी सी कम है। सबसे ज़्यादा क्या है तो सबसे ज़्यादा है दुई लेन वाली सड़क है, ठीक है। मैं एक तरफ जाइए एक तरफ आइए, इसी को दुई लेन बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद आएंगे तो नीचे देखेंगे स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग की बात कर रहा है, तो स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग को आपको बोला हूँ कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता से होकर जाती है। और ये जानने वाला जरूरी है कि ये सिक्स लेन वाली होती है और इसकी किलोमीटर देखेंगे तो पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस यानी फाइव एट फोर सिक्स, ठीक है, फाइव एट फोर सिक्स किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। यहाँ से दिल्ली टू मुंबई और ये मुंबई टू चेन्नई, चेन्नई टू कोलकाता और कोलकाता टू फिर दिल्ली, ये जो सड़कें हैं टोटल लंबाई है पाँच हज़ार आठ सौ पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर, ठीक है, याद रखिएगा। अब पूरा पश्चिम गलियारा या उत्तर दक्षिण गलियारा, और यही क्वेश्चन जो है बीपीएससी में आया हुआ था और इसमें बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूज आ गए थे। सेम टू सेम यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ था, नहीं होगा तो मैं थंबनेल में इसको मेंशन कर दूंगा, आप देख लीजिएगा। हालांकि आप सभी जानते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि ये नहीं आया हुआ था, आप एग्जाम दिए होंगे तो जानते होंगे, नहीं भी दिए होंगे तो क्वेश्चन में देखे होंगे। क्वेश्चन पूछा हुआ था पूरब से ना जो सिलचर से पश्चिम, पूरब में क्या है तो सिलचर है। अब यहाँ देखिएगा तो अगर मैप के हिसाब से देखा जाए तो मैप को मैं थोड़ी सी मैप को देख लिया जाए तो एक्चुअली में क्या है कि इसको थोड़ा समझ लीजिए अच्छे से, ये किस तरफ की बात कर रहा है। यहाँ कह रहा है क्या कि पूरब में, यानी ईस्ट हो गया इधर पूरब में, पूरब में यहाँ आसाम में सिलचर, सिलचर से पश्चिम में चला गया पोरबंदर, यानी ऐसे जाते हुए पहुँच गए गुजरात के पोरबंदर में। तो पूरब से पश्चिम पहुँचा, इसको पूरब से पश्चिम जो गया सिलचर टू, सिलचर टू कहाँ जा रहा है पोरबंदर, ठीक है। और फिर उत्तर में आएगा तो जम्मू कश्मीर, उत्तर से यानी जम्मू कश्मीर जो श्रीनगर है तो श्रीनगर से दक्षिण में पहुँच गए कहाँ तक, कन्याकुमारी तक, ठीक है। तो कन्याकुमारी तक पहुंच गया तो उसको बोलेंगे उत्तर पूर्वी और ना, उत्तर पूरब और सॉरी पूरब पश्चिम और उत्तर दक्षिण गलियारा बोला जाता है। क्या बोला जाता है, गलियारा बोला जाता है। अब पूरब पश्चिम का देखा जाएगा यानी इधर से इधर आ रहा है जो पूरब पश्चिम, यानी कि असम से जो गुजरात तक जा रहा है, यानी असम का सिलचर से लेकर, असम के सिलचर से लेकर गुजरात के पोरबंदर तक जो जा रहा है उसकी लंबाई है तीन हज़ार छः छः सौ चालीस किलोमीटर। कितना भैया, तीन हज़ार छः सौ चालीस किलोमीटर। और वही उत्तर और से दक्षिण गलियारा आ रहा है उत्तर दक्षिण यानी जो श्रीनगर से जो आ रहा है कहाँ पर नीचे में कन्याकुमारी तक आ रहा है वो है चार हज़ार सोलह किलोमीटर। ये डेट को, ये डाटा को याद रखिए, क्वेश्चन पूछने की पूरी संभावना बन सकती है यहाँ से, ठीक है। आगे आते हैं, अब देखेंगे एक्सप्रेस वे को समझेंगे। एक्सप्रेस वे देखेंगे तो एक्सप्रेस वे किसको बोलते हैं भैया, तो एक्सप्रेस उसे बोलेंगे यहाँ पर गाड़ियों की गति जो होती है बहुत अधिक होती है। और दूसरा क्या होता है कि यहाँ पर टोल टैक्स जो भी देना पड़ता है, टोल टैक्स अब देखते हुए गाड़ी वगैरह से लिया जाता है, ठीक है। चार फोर व्हीलर वगैरह सबसे टैक्स टोल टैक्स लिया जाता है। मुंबई पुणे राजमार्ग देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो मुंबई टू पुणे जो है, मुंबई पुणे राजमार्ग जो है वो देश का पहला क्या है, अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग। क्वेश्चन पूछेगा पहला देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग मुंबई टू पुणे, ठीक है। अब आइएगा राज्य मार्ग, राज्य राजमार्ग देखेंगे, यानी कि राज्य के अंतर्गत जो राजमार्ग होता है जो जिला मुख्यालय को जोड़ने का काम करते हैं उसको बोलेंगे राज्य राजमार्ग बोलेंगे, ठीक है। देश में ऐसी सड़कें की लंबाई जो है चार परसेंट है, यानी कि जिला मुख्यालय को एक जिला मुख्यालय को दूसरे जिला मुख्यालय से जोड़ने वाले सड़क मार्ग क्या बोलेंगे, राज्य राजमार्ग बोलेंगे, ठीक है। इसकी लंबाई जो है मतलब ये कितना परसेंट है, मात्र चार परसेंट है। अब जिला सड़कें देखेंगे तो जिला सड़कें मतलब क्या होता है, जिला जो होता है विभिन्न मुख्यालय एवं शहरों को, यानी जिला के अंदर या इधर उधर घूमते रहेगा सड़कें, यानी जिला के अंदर इस जिला से उस जिला में या पूरी जिला के अंतर्गत ही घूमते रहेगा, उस सड़क को बोलेंगे जिला सड़कें बोलेंगे, जो कि मात्र चौदह परसेंट है, ठीक है। अब ये ग्रामीण सड़कें, गाँव की सड़कें बोलेंगे तो गाँव की सड़कें जो होते हैं अस्सी परसेंट भाग जो है सड़कों, गाँव की सड़कों में। अब यहाँ पर विकास प्रधानमंत्री सड़क योजना यानी ग्राम विकास प्रधानमंत्री सड़क योजना चलाई जा रही है। अभी उसके बाद देखेंगे तो सीमांत सड़कें दिया हुआ, सीमांत सड़कें मतलब क्या होता है, वैसी सड़कें सीमा, सीमांत मतलब होता है बॉर्डर लाइन। देखिए कुछ किसी किसी वर्ड का हम लोग हिंदी नहीं जानते रहते और किसी किसी वर्ड का इंग्लिश से नहीं जानते रहते, तो उस दोनों चीज़ को समझना जरूरी है। अब यहाँ पर बॉर्डर सब कोई जानता है बॉर्डर मैंने क्या होता है, लेकिन सीमांत बहुत रेयर में बहुत कोई लोग जानता है। तो सीमांत सड़क मतलब होता है क्या, बॉर्डर लाइन, ठीक है ना, बॉर्डर लाइन, ठीक है। तो बॉर्डर लाइन जो होता है यानी जो देश का बॉर्डर जो होता है वहाँ की जो सड़कें बनाई जाती है उसको बोला जाता है सीमांत सड़क। और इस इसको कौन बनाता है, तो इसका गठन जो हुआ था सीमांत सड़क की बनाने के लिए, तो इसका गठन कब हुआ था, जिनका गठन उन्नीस सौ साठ ईस्वी में किया गया था, ठीक है। सीमांत सड़क इसको बी आर ओ शायद बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है, उसकी हिंदी में इसको बोलेंगे सीमांत सड़कें संस्था जो भी हो, ठीक है। तो इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। आ गया जी। यहाँ पर क्या होता है, सैनिकों का आवागमन के लिए अच्छी, मतलब सैनिक अपने सामानों को ले जा सके आसानी से, सैनिक भी आ जा सके, उसके लिए बी आर ओ के मतलब सीमांत सड़कें की स्थापना की जाती है, ठीक है। अब इनकी दिक्कत कहाँ होती है, जहाँ पर पहाड़ी इलाका होता है वहाँ पर इसकी सड़कें बनाने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी सामना करना पड़ता है। नीचे आएंगे तो देखेंगे यहाँ पर लिखा अब रेल मार्ग की कहानी दे रहा है। रेल मार्ग समझेंगे तो रेल मार्ग जो है सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डलहौजी द्वारा भारत में शुरू किया गया। तो याद रखना डलहौजी द्वारा भारत में क्या किया गया, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन फिर रेल को शुरू किया गया, जो मुंबई टू थाने चौंतीस किलोमीटर चला था। तो पहली रेलगाड़ी की स्थापना हो रही है सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। किसके द्वारा भारत में लाया गया था, डलहौजी द्वारा भारत में स्थापना किया गया था, ठीक है। उस समय शासनकाल डलहौजी का था।
उसके बाद देखेंगे तो कितने किलोमीटर की दूरी तय किया, तो चौंतीस किलोमीटर का मुंबई टू थाने, ठीक है। आगे आ जाइए, भारतीय रेलवे को कितने जोनों बांटा गया, तो सोलह जोनों बांटा गया है। भारतीय रेल को कितने जोनों बांटा गया, सोलह जोनों बांटा गया है। और देश का देखेंगे सबसे बड़ा अगर रेलवे जोन है, रेलवे जोन क्षेत्र है तो उत्तर रेलवे जोन क्षेत्र याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछे देश का सबसे बड़ा रेल क्षेत्र कौन सा है, तो उत्तर रेलवे जोन जो है, और सबसे छोटा जो है उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे। तो उत्तर रेलवे जो है सबसे बड़ा और उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे जो है सबसे छोटा रेलवे जोन है, ठीक है। अब यहाँ रेलवे जोन सबके बारे में दिया है। उत्तर रेलवे जो है वो नई दिल्ली सबसे बड़ा रेलवे जोन है, ठीक है। पूर्वी रेलवे जो है वो कौन सा है, तो कोलकाता। पश्चिमी रेलवे चर्चगेट मुंबई, दक्षिणी रेलवे चेन्नई, ठीक है। मध्य रेलवे मुंबई, पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर। उसी तरह एक एक करके सबको याद चाहे तो कर सकते हैं। इसमें से ये जो क्वेश्चन है इस बार जो पिछले बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा हुआ था, क्या पूछा नहीं था क्या बताइए आप लोग, पूछा था कि नहीं पूछा था? तो ये क्वेश्चन खूब पूछता, ऐसे भी नॉर्मल क्वेश्चन है। पूर्व मध्य रेलवे याद रखिएगा वो हाजीपुर का ये जोन बांटा गया है। यहाँ पर देखिएगा तो इसको मैं बना के बताने की कोशिश किया हूँ, है ना। उत्तर में दिल्ली, नीचे में आ जाइएगा तो नीचे जो चेन्नई है, उसके बाद से इस साइड में मुंबई चर्च गेट है, उसके बाद इधर कोलकाता भुवनेश्वर, ठीक है। तो ये मैप के हिसाब से इस तरह करके बनाइएगा ना, दिशा के हिसाब से, जैसे आपको दिशा मालूम है उत्तर है, नीचे दक्षिण है, इधर पूरब है, पश्चिम है, तो जो दिशा मालूम रहेगा बीच में इसे, उसके बाद क्या कीजिएगा कॉपी में से ड्रॉ कर कर बनाइए कि ये वाला, ये वाला, इसके मध्य वाला कहेगा, जैसे पूर्व मध्य रेलवे, तो ये हो गया, यहाँ पर आ गया पूर्व मध्य रेलवे, तो ये क्या है हाजीपुर है। उसी तरह कर कर आप बनाइएगा ना तो उससे क्या होगा कि चीज़ें आपको क्लियर रूप से याद हो जाएगी, और एक बार बना लीजिएगा तो फिर दोबारा आपको भूलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। भारतीय रेलवे देखेंगे, भारतीय रेलवे जो है पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत रेलवे को विस्तार किया गया, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर रेलवे जो है एक होती है राजधानी एक्सप्रेस, दूसरा होता है शताब्दी एक्सप्रेस, ठीक है। अब दो आ, क्या होता है कि दो बड़े शहरों को या महानगरों को जो तीव्र गति से जो ट्रेनें जोड़ती है उसको वो कौन सी ट्रेन होती है, तो राजधानी एक्सप्रेस होता है। यानी दो बड़े बड़े शहरों या महानगरों को जोड़ेगा, ठीक है। बड़े बड़े शहर महानगर में कौन सा ट्रेन चलेगा, राजधानी एक्सप्रेस चलेगा और शताब्दी एक्सप्रेस चलेगा, ठीक है। उसके बाद आगे आएंगे तो देखेंगे नीचे लिखा हुआ है जन शताब्दी एक्सप्रेस। जन शताब्दी क्या होता है, छोटे शहरों महासागरों को जोड़ता है। तो बड़े शहर को जोड़ रहा था कौन, राजधानी एक्सप्रेस और शताब्दी एक्सप्रेस। छोटे शहरों को जन शताब्दी एक्सप्रेस, ठीक है। छोटे शहरों से बड़े शहरों की तरफ जाएगा, छोटे से बड़े में जाएगा तो जन शताब्दी, और बड़ा टू बड़ा घूम रहा था तो उसको बोलेंगे राजधानी या शताब्दी एक्सप्रेस, ठीक है। उसको नीचे देखेंगे लिखा हुआ इकतीस मार्च दो हज़ार छः में भारतीय रेलवे चौवालीस भाप इंजन, चार हज़ार सात सौ तिरानवे डीजल इंजन और इकतीस सौ अट्ठासी विद्युत इंजन पर इंजन कार काम कर रहे थे, ठीक है। ट्रेनों की दुर्घटना रोकने के लिए रक्षा कवच यानी ए सी डी की व्यवस्था की गई है, रक्षा कवच की व्यवस्था की गई है। तो क्वेश्चन पूछेगा ए सी डी की व्यवस्था किसके लिए किया गया है, तो ट्रेनों की दुर्घटना को रोकने के लिए। उसका देखेंगे एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रेल मंत्रालय ने रेल यात्री बीमा योजना की शुरू किया। तो रेल यात्री बीमा योजना की शुरुआत कब हुआ, तो आज़ादी के समय एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को शुरू किया गया था, ठीक है। तो एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रेल मंत्रालय द्वारा रेल यात्री बीमा बीमा योजना का शुरू किया गया था, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो देखेंगे कि इस रेल मार्ग पर ही छः दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी सुरंग रत्नागिरी है, तो इसको छोड़िए। यहाँ देखिए वर्तमान वर्त, यह वर्तमान देश की सबसे लंबी रेल सुरंग है। बस यही इसमें याद रखना है कि रत्नागिरी रेल सुरंग जो है ये देश की सबसे बड़ी रेल सुरंग सुरंग है, ठीक है। तो देश की सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन सी है, तो रत्नागिरी है, ठीक है। उसको बाद देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ राजस्थान में शाही रेल पैलेस ऑफ व्हील है ना, तो राजस्थान में जो शाही रेलगाड़ी होती है, और ये क्वेश्चन पूछता है पैलेस व्हील जो होते हैं कहाँ पर चलती थी या कहाँ पर इस कि, किस जगह से इसकी प्रचलित है, तो राजस्थान, तो ठीक है। महाराष्ट्र में जो चलता था वो डेक्कन ओडिसी, ठीक है। जो डेक्कन ओडिसी जो है कहाँ चलाई जा रही है, महाराष्ट्र में। और जो पैलेस ऑन व्हील जो चलाया जाता है वो कहाँ, तो राजस्थान के शाही रेलगाड़ी है, ठीक है। उसके बाद से ये हो गया डेक्कन ओडिसी हो गया आपका महाराष्ट्र में, ठीक है। अब यहाँ दे रहा है नैनो गेज और स्पेशल गेज रेलवे लाइन, ठीक है। ये अलग अलग रेलवे लाइन होती है, नैनो गेज और स्पेशल गेज, इसके बारे में भी समझेंगे। यहाँ पर बड़ी लाइनें, मीटर लाइनें और छोटी लाइनें सब दिया गया है, सारी चीज़ें दी गई है, बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। अब रेल संपत्ति और रेल यात्रियों की सुरक्षा के लिए जीआरपी और आरपीएफ की व्यवस्था की जाती है। आरपीएफ के जो एग्जाम होता है याद रखिएगा, रेलवे पुलिस जो फोर्स होता है, ठीक है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो होता है एक्चुअली में, तो आरपीएफ का जो एग्जाम होता है वो शायद आरपीएफ का फॉर्म वगैरह आया हुआ है, एसआई का और कांस्टेबल का, आप सभी को अगर भरना होगा तो भर दीजिएगा, ठीक है ना। तो इस इसका एग्ज़ाम आप दे सकते हैं, ठीक है। हालांकि हम अपने लाइफ में जो एक दो एग्ज़ाम जो निकला है इसमें से एक आरपीएफ वाला भी था, जो आरपीएफ का एग्ज़ाम आदमी निकाला हुआ था रिटन एग्जाम। हालांकि उसका जो दौड़ फिजिकल जो होता है बहुत ही तगड़ा होता है, बहुत ज़बरदस्त तगड़ा होता है फिजिकल, ठीक है। आगे आएंगे तो उसको देखेंगे इकतीस मार्च दो हज़ार सात ईस्वी में भारतीय रेल के पास छः हज़ार नौ सौ नौ स्टेशन, आठ हज़ार एक सौ पंद्रह तिरपन रेल रेल इंजन, ये उतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, उस समय पहले का डाटा है, दो हज़ार सात की डाटा है, ठीक है। तो इतनी स्टेशन थी उस समय, लेकिन अभी फ़िलहाल में अगर देखिए इसको क्वेश्चन करता है क्या है ना, एग्जाम वाला पूछने की मन करता है तो पूछ देगा कि दो हज़ार सात तक भारत के पास कितने रेल स्टेशन थे, तो दो हज़ार नौ सौ, दो हज़ार नौ सौ नौ, सॉरी, छः हज़ार नौ सौ नौ रेल स्टेशन थे। पूछेगा रेल इंजन दो हज़ार सात तक भारत में कितने थे, तो आठ हज़ार एक सौ पंद्रह तिरपन रेल इंजन थे, ठीक है। इसी तरह क्वेश्चन पूछता है। लेकिन यहाँ देखिए थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, पूर्वोत्तर राज्य में मेघालय एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ रेल मार्ग नहीं, और ये क्वेश्चन भी बीपीएससी में पूछा हुआ है। अभी तक इतने इतने पेज में तीन क्वेश्चन आपको मिल गए जो कि बीपीएससी पूछ चुका है। अभी आगे देखिए और भी बहुत कमाल के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। भारतीय रेल प्रणाली जो है, क्या लिखा हुआ है, भारतीय रेल प्रणाली एशिया में बड़ी तथा विश्व की तीसरी रेल प्रणाली है। तो याद रखिएगा भारतीय रेल प्रणाली जो है पूरी दुनिया का मामला तीसरे नंबर पे है, और हालांकि अभी तो दूसरे नंबर पर पहुंच गया है, और जो एशिया में देखा जाएगा तो सबसे एक नंबर पे है रे, जो रेल प्रणाली का मामला है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे विश्व की सबसे अधिक विद्युतीकृत रेलगाड़ी रूस में और उसके बाद भारत में चला जाता है, यानी इलेक्ट्रिक जो रेलवे है वो सबसे ज़्यादा रूस में चला जाता है और सेकंड नंबर पर भारत में चला जाता है। अब भारत में भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, फिर भी रूस तो बहुत आगे है, है ना। तो रूस जो है क्या है भैया, एक नंबर पर है इलेक्ट्रिक रेलगाड़ी चलाने में, और भारत जो है कितने नंबर पर, दो नंबर पर। उसके बाद अगला लिखा हुआ है भारत में भारतीय रेल सबसे अनोखी विशेषता क्या है कि जीवन रेखा चलाया जाना। 16 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में चलाया जाने वाले रेलगाड़ी विश्व का विश्व का पहला चलता अस्पताल है, यानी रेलगाड़ी में, में ही हॉस्पिटल खोल दिया गया, तो उसको बोला गया जीवन रेखा। तो क्वेश्चन पूछेगा जीवन रेखा रेलवे में जीवन रेखा से संबंधित क्या है, या रेलवे में भारतीय रेलवे में जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो पहला चलता हॉस्पिटल जो है रेलवे में, मतलब पहला चलता रेलवे हॉस्पिटल, इसकी स्थापना के जरिए सोलह जुलाई सोलह जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइन्टी वन में, ठीक है। आगे जी, अब यहाँ लिखा है कि रेलवे लाइन, देखिए रेलवे लाइन जो है तीन तरह की रेलवे लाइन होती है। एक तो होती है रेलवे लाइन बड़ी लाइनें, मीटर लाइनें और छोटी लाइनें। इसमें से जो है ना आप सभी छोटी लाइनें देखे होंगे, है ना, हालांकि अब बहुत कम देखने के लिए मिलता है। बड़ी लाइनें क्वेश्चन क्या पूछता है, और ये भी बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा हुआ है, पी आपका ये क्या बोलते हैं उसको, पीआरटी में क्वेश्चन पूछा हुआ। देखिए इसमें से क्वेश्चन, ये चैप्टर से क्वेश्चन भर भर के आते हैं, बहुत आते हैं क्वेश्चन। आगे देखते जाइए, बहुत सारी चीज़ आपको मिलेगा। वीडियो होगा लंबा, लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि कोई भी चीज़ आपको मिस करे, ठीक है। तो बड़ी लाइन की लंबाई कितनी है, तो one point six seven six होता है, ठीक है, वन पॉइंट सेवन सिक्स। तो याद रखिए वन पॉइंट सिक्स से सेवन सिक्स याद रखिए बड़ी लाइनें होती है, इसकी लंबाई होती है, ठीक है। मीटर गेज तो नाम से लग रहा है कि एक मीटर का होगा, ठीक है। और छोटी लाइनें जो होती है ना, छोटी लाइनें की होती है one point zero point six seven six two, याद रखिएगा zero point seven six two है ना। तो ये छोटी लाइन जो है मीटर से छोटी है, ठीक है, लगभग पौन मीटर है। पौन मीटर बहुत सारे बच्चे जानते भी नहीं है पौन मीटर, क्योंकि जो इस तरह का भाषा होता है ना, हम लोग भोजपुरी आदमी ज़्यादा समझ पाते हैं, ठीक है। तो पौन मीटर जो होता है इसका मतलब होता है एक मीटर से थोड़ा सा कम, ठीक है। तो zero point seven six two है ना, ये क्या है, छोटी लाइन है। और एक मीटर तो मीटर लाइन उसको बोलेंगे, बड़ी लाइन को उसकी लंबाई कितनी है, तो one point six seven six, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। कुल कितनी लंबाई है या नहीं है, कम से कम इसको तो नहीं याद होगा तो ये जरूर याद रखिएगा। ये वाला डाटा बहुत पूछता है, किसी भी एग्जाम पूछता है, बीपीएससी में पूछे ना पूछे, हर एक एग्जाम में जरूर पूछेगा ये, ठीक है। और इसकी सबसे ज़्यादा कोई भारत में रेलवे लाइन है तो कौन सा है, तो याद रखिएगा यही बड़ी लाइन है, एक चौहत्तर परसेंट, उसके बाद इकहत्तर और पाँच परसेंट, छोटी लाइन बहुत ही कम है, ठीक है। एक्चुअली में छोटी लाइनें ज़्यादातर यूज किया जाता था फैक्ट्री वगैरह में माल ढोने के लिए, मतलब कोयला वोयला जो फैक्ट्री में चल रहा है पहले कोयला से चलाया जाता था, तो कोयला को पहुँचाने के लिए उसको बनाया गया था। अब यहाँ कह रहा है कि मासिक टिकट ले लीजिए तो भाड़ा कम आएगा, और हमने बिहार में तो मोस्टली स्टूडेंट लोग बिना टिकटे घूमता लो, जिसमें से मैं भी था बिना टिकट का सफ़र करने वाला। अमूमन हमको लग रहा है कि अपने लाइफ में मुश्किल से ही कभी कभार टिकट लिया होगा, ठीक है। हालांकि ऐसे नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी स्टूडेंट लाइफ वही होता ही है, बिना ये रिस्क लेने कहाँ मज़ा आएगा स्टूडेंट लाइफ को जीने के लिए, वही तो मज़ा है। बिना टिकट का सफ़र कीजिए, टीटी आएगा उतर जाइए, सीधे से निकल जाइए, एक डब्बे से दूसरे डब्बे में क्रॉस कीजिए, यही सब तो ज़िंदगी था ज़बरदस्त का, है कि नहीं। वही लाइफ यार जीना है यार, उसके बाद तो लाइफ कुछ नहीं रहता। आगे आइए, अब यहाँ दिख रहा है कि मानव रहित रेलवे है ना, रेलवे हम समपार फाटक पर संशय की बात है। अब ये कुछ फाटक लगा रहता है, रुकिए, देखिए, सुनिए, जाइए, ये सब चीज़ की है ना। तो ये फर्स्ट फाटक क्या है, तो रेलवे क्रॉसिंग या पूर्ण स्पीड ब्रेक से पहले वाहन की गति की धीमी करे और संकेत बोर्ड का पालन करे। ये सब बता रहा है कि किन किन नियमों का उसका देखने के क्या मतलब होता है। दोनों तरफ ध्यान से देखिए, रेलगाड़ी तो नहीं आ रही है। इस साइनिंग बोर्ड जो लग रहा है तो उसका क्या मतलब रहता है। सुनिए में क्या है, तो रेलगाड़ी की सीटी अथवा उससे आने की आवाज़ सुनिए। जाइए मतलब क्या होता है, सुनिश्चित कर लें कि किसी और से रेलगाड़ी नहीं आ रही है, तब मानो आप रेलगाड़ी का अपार अपना जीवन न वाहन पर पार कराइए, मतलब तब जाइए, ठीक है। तो ये जो जो रेलवे फाटक लगा रहता है, आप क्या बोलते हैं उसको, है ना, हम लोग क्या बोलते हैं उसको, रेलवे जो फाटक, रेलवे लाइन जो होती है है ना, उसमें बीच में जो बना रहता है फाटक बना रहता है क्रॉसिंग पर, जो मेन रोड गया रहता है ये पक्की सड़कें वाली, तो वहाँ पर ये सब बोर्ड साइन लगा रहता है। वहाँ पर चार चीज़ों पर ध्यान रहता है, रुकिए, देखिए, सुनिए, जाइए। पहले रुकिए, ध्यान से देखिए, उसके बाद देखिए कि आ तो नहीं रहा ट्रेन, उसके बाद से सुनिए कि ट्रेन की आवाज़ को, उसके बाद तब जाइए, ठीक है। पर उसके बाद प्रतिदिन वन पॉइंट टू फोर करोड़ यात्री जो है यातायात मतलब या, मतलब यातायात करते हैं, सुविधा देने वाली एक मात्र ट्रेन है, ठीक है। तो लगभग जो है डेढ़ करोड़ लोग, सवा करोड़, one point two four four लिखा एक मतलब हुआ सवा करोड़, लेकिन अब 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 जो है डेढ़ करोड़ लोग लगभग जो है इस रेलगाड़ी से क्या करते हैं, यात्रा करते हैं प्रतिदिन, पर डे की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आगे आ जाइए, आगे आइएगा तो यहाँ कुछ आपको नहीं मिलेगा। अब ये भारत के पाइपलाइन के बारे में समझते हैं कि पाइपलाइन में क्या क्या दिया है। पाइपलाइन एक्चुअली क्या होता है ना, जैसे पाइपलाइनों से आपके घर में पानी आता होगा, पाइपलाइनों से आपके घर में गैस से अब लाया जा रहा है, गैस के लिए बैठाया जा रहा है धीरे धीरे। पाइपलाइनों से पेट्रोलियम पदार्थ को भेजा जाता है अब बड़े बड़े कंपनियों में या बड़े बड़े जगहों पर जहाँ पर पेट्रोलियम गाड़ी से ना भिजवा के पाइपलाइनों द्वारा भेजा जाता है। तो पाइपलाइन एक बेहतर व्यवस्था है जहाँ आसानी से वो अपना वहाँ से खोल देगा, यहाँ पर अपना भर लीजिए, ठीक है। तो पाइपलाइन जो है ये क्या है, भारत में पाइपलाइनों का भविष्य मुख्यतः तेल और प्राकृतिक गैसों पर निर्भर है। अभी तो तेल और प्राकृतिक गैस ज़्यादातर इसका यूज होता है, धीरे धीरे अब वो अब पानी वाला भी, वाटर वाला भी पाइपलाइन लग गया होगा आपके घर में, नल जल योजना वाला लग गया होगा नल, है कि नहीं। ये पानी हालांकि आता है उसमें भी, है ना, तो बस दिक्कत ये रहता है कि कहीं कहीं बीच बीच में अगर टूटा रहता है तो गंदा पानी आने का भी ज़्यादा दिक्कत रहता है, यही टेंशन हो जाता है, ठीक है। अब कहाँ से फूटा रहेगा कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे तो पाइपलाइन की सहायता से ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जा सकता है किसी भी चीज़ को। क्या चीज़ बोल रहा है, तेल को, हाई स्पीड वाले डीजल को, लाइट डीजल को, फर्नेल तेल को, फ्यूल फ्यूल ऑयल को, बस मतलब किसी भी चीज़ को, एलपीजी को, गैसोलीन को, जो भी चीज़ें को पाइपलाइन द्वारा आसानी से भेज दिया जाता है, ठीक है। अब ये उन्नीस सौ पचासी ईस्वी तक देश में पाइपलाइन छः हज़ार पाँच सौ पैंतीस था और दो हज़ार चार में अठारह हज़ार पाँच सौ छियालीस हो गया, यानी एक बार छः हज़ार से अठारह हज़ार हो गया उन्नीस सौ पचासी से लेकर दो हज़ार चार के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पाइपलाइन का है दो तरह का, एक तो तेल वाला होता है, एक तो गैस वाला होता है, ठीक है। और उसमें भी तेल वाला भी होगा तो क्या होगा, तो एक तो कच्चा माल भेजेगा, या तो कच्चा माल भेजेगा, ये तो तैयार करके भेजेगा, ठीक है। तो बहुत सारे फैक्ट्री में कच्चा माल दूसरी जगह भेजेगा और बहुत सारे फैक्ट्री तैयार माल तैयार करके उसके बाद दूसरी जगह भेजेगा ताकि वहाँ से बेचा जा सके, ठीक है। इस तरह पाइपलाइनों का उपयोग किया जाता है। उसी तरह गैस लाइन है, तो गैस लाइन में लिखा हुआ एल पी जी, यानी होता है, इसका मतलब होता है liquid petroleum gas, full form यही होता है, ठीक है। उसके बाद से एक होता है C N G, C N G इसका मतलब होता है कंप्रेस नेचुरल गैस। कंप्रेस को बोला जाता है, कंप्रेस मतलब होता है चपाइल, चपाइल नेचुरल गैस, यानी चाँप का गैस भरा रहता है उसको बोलते हैं चप कंप्रेस नेचुरल गैस, ठीक है। तो ये गैस, बहुत सारे गैस आपको मिलेगा। अब यहाँ जानना चीज़ें क्या जरूरी है आप लोगों को, यहाँ लिखा हुआ है कि यहाँ ऊपर में जी थोड़ा सा ये चीज़ छूट जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। भारत में कच्चा तेल परिवहन और पूर्वी तथा उत्तर पूर्वी भारत और पश्चिमी भाग में पाइपलाइनें बिछाई गई है। पूर्वी पूर्वी तथा उत्तर पूर्वी भाग में डिगबोई से बरौनी एवं हल्दिया से हल्दिया है जिसे पारादीप तक बढ़ाया जाना है। पश्चिम में एक पाइपलाइन कांडला अजमेर से होते हुए पानीपत तक जामनगर तक चाकसू तक है। चाकसू से पानीपत तथा मथुरा तक दो भागों में बांटा गया है। दक्षिण भारत में विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, हैदराबाद, हैदराबाद में पाइपलाइन है, ठीक। इसी पाइपलाइन का समानांतर क्या है, एलपीजी पाइपलाइन भी है। मतलब जैसे जैसे प्राकृतिक गैस के पाइपलाइन गई उसी बगल में एलपीजी ये और भी पाइपलाइन तेल वाला और गैस वाला दोनों एक ही साथ जाता है, ठीक है। अब कह रहा है गुजरात के हजीरा से उत्तर प्रदेश के जगदीशपुर तक सत्रह सौ सत्रह सौ तीस किलोमीटर लंबी हजीरा बीजापुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन, इसी के साथ H B J gas pipeline कहा जाता है। इसे क्या बोला जाता है, एच है ना बी जे गैस लाइन। तो एच से गुजरात है ना, और एच मतलब गुजरात का हजीरा, और उसके बाद से बी जे गैस पाइपलाइन बोलते हैं, ठीक है ना। तो बी से बीजापुर और जे से जगदीश जगदीशपुर, ठीक है। तो हाजीपुर बीजापुर जगदीशपुर गैस लाइन किसको बोलेंगे, तो जो हाजीपुर हज, गुजरात के हजीरा से लेकर उत्तर प्रदेश जगदीशपुर से जाता है, ठीक है। अब आएंगे तो क्या आप जानते हैं, यहाँ देखेंगे तो ये चीज़ें ज़्यादा जरूरी है जानना। पाइपलाइन जो होता है है ना, पाइपलाइन, एक मिनट रुकिए, कहाँ भाग गया भाई। तो पाइपलाइन बिछाने के लिए स्टील पाइप को बिटुमिन की परत से ढक दिया जाता है। तो स्टील जो पाइप होता है यानी जो पाइपलाइन होता है उसके अंदर के परत क्या करते हैं, बिटुमिन से ढक दिया जाता है। फिर उसके ऊपर क्या करेंगे, ग्लास फाइबर की परत चढ़ा दी जाती है ताकि पाइपों में क्या है, जंग नहीं लगेगा, ठीक है। तो पहला तो स्टील को बिटुमिन से परत से ढक देंगे, उसके बाद ग्लास फाइबर लगा देंगे। तो पाइपलाइन जो होता है उसको ये स्टील हो गया, स्टील के परत को क्या करेंगे, उसको बिटुमिन की परत से ढक देंगे, बिटुमिन की परत से ढक दिए और फिर उसके बाद क्या करेंगे, उसके ऊपर ग्लास फाइबर जो होता है उसके ऊपर चढ़ा दिया ताकि उस पर कभी भी जंग ना लगे। अब देखिए देश का सबसे बड़ा उत्पादक पाइपलाइन जाल नरक नहरकटिया गुवाहाटी सिलीगुड़ी बरौनी ना, तो नरकट नहरकटिया जो है ये अपना ही यहाँ का नरकटिया मत समझ लीजिएगा लोग, पश्चिमी चंपारण जिला में जो कि आप लोगों को जानते होंगे लोग, ठीक है। तो वहाँ नरकटिया नहरकटिया नहीं, ये नहरकटिया है ना, नहरकटिया गुवाहाटी सिलीगुड़ी बरौनी कानपुर और राजबंद मैनाग्राम हल्दिया पाइपलाइन है, ठीक है। देश का सबसे बड़ा पाइपलाइन, ठीक है। तो क्वेश्चन दे देता है देश के सबसे बड़ा मतलब पाइपलाइन कौन सी है, तो नहरकटिया टू हल्दिया, ठीक है, नहरकटिया टू हल्दिया, ठीक है। अब ये वायु मार्ग समझते हैं, हवाई जहाज़ के बारे में सोचते हैं। अब हवाई जहाज़ से सफ़र करने चलते हैं, ठीक है। वायु मार्ग जो क्या होता है, एक तीव्रतम साधन है, मतलब तेज़ी से कहीं भी जाने के लिए साधन है, बशर्ते आपके यहाँ एयरलाइंस होनी चाहिए, वरना एयरलाइंस नहीं होगा तो फिर क्या फ़ायदा। यहाँ देखेंगे तो देश में वायु वायु का प्रारंभ उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इलाहाबाद के नैनी में हुआ था। दस किलोमीटर चला था पहली बार। तो इलाहाबाद के नैनी में क्या हुआ था भैया, तो वायु मार्ग का प्रारंभ हो रहा है, कब हो रहा है, ग्यारह उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में दस किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद यह उसके बाद ये सब बहुत छोटी सी उड़ान थी। उसके बाद से उन्नीस सौ तैंतीस में इंडियन एयरलाइंस की स्थापना हो रही है। तो इंडियन एयरलाइंस की स्थापना कब हो रही है, उन्नीस सौ तैंतीस में, जिसका मुख्यालय दिल्ली में बनाया गया, ठीक है। सैंतालीस में इक्कीस विमान कंपनियाँ थी, ये सैंतालीस में यानी देश आज़ादी के समय इक्कीस को थी। तिरपन में सारी कंपनियों क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। राष्ट्रीयकरण मतलब क्या होता है, सरकारी कर दिया गया, ठीक है। सारी कंपनियों को क्या कर दिया, सरकारी कर दिया गया। अब तो फिर वो प्राइवेट हो चुका है, है ना। पहले सरकारी था, अब उन्नीस सौ तिरपन में सरकारी हुआ और मोदी जी सबको क्या किए, प्राइवेट कर दिया गया, सबको बेच दो, ठीक है। आठ दिसंबर 2005 में इंडियन एयरलाइंस जो था इसका नाम बदलकर इंडियन इंडियन नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। सिर्फ इंडियन इंडियन एयरलाइंस का क्या नाम बदल दिया, इंडियन नाम से जाने लगा जाने लगा ये 2005 के बाद से, ठीक है, 2005 के बाद से मतलब। उसके बाद देखेंगे तो हेलीकॉप्टर जो बनाता है उसका नाम है पवन हंस कंपनी। तो हेलीकॉप्टर बनाने वाली जो कंपनी उसका क्या नाम है, पवन हंस कंपनी। इसकी स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, से मतलब इसकी काम मिल रहा है या दे रहा है, ठीक है। उसके बाद एक अप्रैल उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में ए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का गठन गठन हुआ। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का गठन कब हुआ, उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में एक अप्रैल को, है ना। देश में लगभग जो है साढ़े चार सौ क्या हुई है हवाई अड्डे और बारह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे है। तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कितना है, बारह को, और टोटल हवाई अड्डा कितना लगभग साढ़े चार सौ है, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे हवाई अड्डा का नाम दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो भारत में 130 देशों में द्विपक्षीय विमान सेवा समझौता है, ठीक है। भारत में भारत का 103 देशों के साथ द्विपक्षीय विमान सेवा उपलब्ध है, मतलब एक सौ तीन देशों में हम लोग अपना जहाज़ जो है आसानी से भेजते हैं, लाते हैं, जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ लिख रहा है कि द्विपक्षीय अधिकारियों के लिए अपेक्षित उपयोग को ध्यान में रखकर कम से कम पाँच वर्षों से घरेलू विमान सेवा उपलब्ध कराना जाने, मतलब वही जहाज़ जाएगा एक दूसरे से दूसरे देश में जो पाँच साल से पाँच साल से देश में उड़ रहा हो। और उसके बाद क्या है कि इसे बीस से जहाज़ रहने वाले विमान सेवा प्रतिदिन विदेशी गंतव्यों का विमान सेवा चलाने की अनुमति दी जाएगी, दी गई है, ठीक है ना। बड़े बड़े बीस जहाज़ जो रखने वाला होगा विमान सेवा वाले, यानी जो बड़ी बड़ी कंपनी जिसमें बीस जहाज़ से ज़्यादा होगी और ना उसको ही दिया जाएगा। और खासकर पाँच साल तक ये जहाज़ देश के अंदर चला चुका है तब उसको ऑर्डर मिलेगा, बाहर जाकर चलाइए, ठीक है।
वायु परिवहन एक ऐसी साधन है जिसके द्वारा जंगल, पहाड़ पर नदी, झील, जारी नदी को क्या करता है, पार कर पाना संभव हो पाता है, मतलब क्योंकि ऊपर ऊपर उड़ता है तो आराम से लंबी दूरी के कम समय में पार कर लेता है। अब ये जल मार्ग के समझते हैं, ठीक है, जल मार्ग समझते हैं। सारे डाटा को एक करके याद रखिए, इस बात को याद रखिए, ठीक है। और आप लोग को के लिए मैं कई बार पहले भी बोला हूँ कि बहुत जल्द मैं आप लोगों के लिए नोट्स लेके आना हूँ, बहुत ज़बरदस्त नोट्स, जिसमें इन सारी चीज़ों को की पॉइंट जो लिख लिख के लिखूंगा। जैसे कैसे मान के चलिए कि ये वाला लाइन सिर्फ बता रहा हूँ आप लोगों को ज़्यादातर, और और भी बहुत सारी चीज़ें दी गई अंदर उतनी कोई खास नहीं है। मेन मेन जो पॉइंट है उसके एक स्पेशल नोट्स बना रहा हूँ, और इसमें से बिहार बोर्ड और NCERT दोनों का एकदम निचोड़ निकाल रहा हूँ, जिसको लास्ट में आप लोग पढ़ लीजिएगा तो उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत ज़बरदस्त आपका एग्जाम जाएगा, ठीक है। अब ये क्या है, जल मार्ग समझेंगे। जल मार्ग सबसे ज़्यादा माल ढोने वाली मार्ग हो जाती है, क्योंकि बड़ी से बड़ी सामानों को ये आसानी से लेकर चल जाता है। तो जल मार्ग जो होता है दो तरह का होता है, एक तो अंतर आंतरिक जलमार्ग होता है, एक अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग होता है। यानी देश के भीतरे भीतरे पनिया जहाज चल रहा है है ना, तो उसको बोलेंगे आंतरिक जलमार्ग, और देश से बाहर चल रहा है यानी समुद्र के रास्ते दूसरे देश में चल गया तो उसको बोलेंगे अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग, ठीक है। दो तरह के जलमार्ग देखने के लिए मिलता है, ठीक है। अब भारत में कह रहा पहली बार जो होता है अठारह सौ ईस्वी में दक्षिण भारत के बर्मिंघम नगर में बनाकर जहाज बनाया गया, और इस कहाँ तक ले गया न, कन्नानोर कन्नानोर हर से मिलाते हुए गोदावरी कृष्णा नदी को जोड़ा गया, ठीक है। अब उस समय क्या हो रहा है कि उसमें जो जल मार्ग बनाया जा रहा था, कहाँ से कहाँ से, बर्मिंघम नगर से लेकर कन्नौर नहर से मिलाते हुए गोदावरी और कृष्णा नदी को जोड़ता है, ठीक है। अठारह सौ छः ईस्वी में शुरू किया गया था, इस बात को याद रखिएगा। उसके बाद देखेंगे स्वतंत्रता प्राप्ति बाद देखेंगे तो सात सौ बावन ईस्वी में केंद्र सरकार द्वारा गंगा ब्रह्मपुत्र जल परिवहन बोर्ड बनाया गया था। गंगा ब्रह्मपुत्र जल परिवहन बोर्ड कब बना? तो गंगा का ब्रह्मपुत्र जल परिवहन बोर्ड बना कब भैया? तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद से 1960 ईस्वी में, है ना, उन्नीस सौ साठ ईस्वी में है ना, क्या हुआ भैया? तो गंगा बोर्ड जो इस बोर्ड द्वारा गंगा नदी के यातायात में संरक्षण का सुझाव दिया। उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में इस दृष्टि इस दृष्टि से जहाज रानी और मंत्रालय का दूस मंत्रालय मंत्रालय द्वारा फरक्का से इलाहाबाद तक गंगा नदी संरक्षण किया गया, ठीक है। तो इलाहाबाद टू गंगा तक जो संरक्षण किया गया है ना, वो किसके द्वारा किया गया? तो जहाज रानी और परिवहन मंत्रालय द्वारा, ठीक है। अब आ गया जी, यहाँ लिखा है कालांतर में सत्ताईस से अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी को भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना की गई। तो क्वेश्चन पूछेगा भारतीय अंतर्देशीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? तो सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ, ठीक है। और देख लेते हैं आगे, भारत में पांच आंतरिक जलमार्गों को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। तो ये पांच जलमार्ग में जो है इसमें से एक क्वेश्चन bpsc में आया हुआ था, है ना, आप इसको क्वेश्चन को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मिला लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन यहाँ से आया हुआ था, ठीक है। खूब क्वेश्चन पूछता है इस चैप्टर से। लिखा हुआ क्या है वो राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक इलाहाबाद टू हल्दिया, इलाहाबाद टू हल्दिया कौन सा भैया? तो ये कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है। राष्ट्रीय जलमार्ग टू क्या है? तो सदिया टू धुबरी, क्या है भैया? सदिया टू धुबरी, ठीक है। सदिया टू धुबरी कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग टू हो, ठीक है। अब उसके बाद तीसरा लिखा राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री जो है वो कौन सा भैया? तो कोल्लम से कोट्टापुरम, कोल्लम से कोलम से कोट्टापुरम, ठीक है। चौथा जो है वो कौन सी? गोदावरी कृष्णा नदियों के सहारे उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। तमिलनाडु टू पंडिचेरी, किधर गया भैया, भाग गया क्या?
उसके बाद चौथ पांचवा देखेंगे तो क्या राष्ट्रीय राजमार्ग पाँच जो है उड़ीसा राज्य के ईस्ट कोस्ट कनाल, मतई नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और महानदी डेल्टा में 623 किलोमीटर की लंबाई है, ठीक है। राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौका स्थान पटना के, पटना में फरवरी 2004 को जो चार से कार्यरत है। यही चीज़ें तो मिस आउट रहती है किसमें, आपका NCERT में, इसीलिए इसको SCERT बोलता हूँ कि पढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो रा, राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौका वाहन नौ नौवाहन संस्थान जो है कहाँ भैया, तो पहली बात फरवरी में है, फरवरी में ये फरवरी 2004 से क्या है कार्यरत है, कौन सी भैया, तो अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवाहन संस्थान, ठीक है। आगे आते हैं, आगे समझते हैं कितना बच गया और थोड़ा सा और बच गया, इसको जल्दी कंप्लीट करने के लो। आगे देखेंगे तो क्या लिखा है, अब अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग का आएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग यानी एक देश से दूसरे देश में जाएंगे। व्यापारी जहाज रानी बड़ी दृष्टि से भारत में विश्व का विश्व का क्या है भैया, विश्व विश्व में विश्व स्थान है, यानी जहाज़ों में जो जहाज रानी है, जहाज़ के हिसाब से व्यापारिक बड़े बड़े जहाज़ों के मामले में भारत जो है विश्व नंबर स्थान प्राप्त करता है। अब यहाँ लिखा बंदरगाह और जगह का नाम, ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिए, बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ इसमें से बिहार पुलिस वगैरह में पूछा हुआ है कांडला का, और ये बीपीएससी में पूछता है कंडला बंदरगाह कहाँ, तो गुजरात में। एक एक करके सबको देखते हो, मुंबई में महाराष्ट्र में, मुंबई बंदरगाह महाराष्ट्र में, नुआसुआ महाराष्ट्र में, नुआसुआ जो महाराष्ट्र में, कोलकाता हल्दिया पश्चिम बंगाल में, चेन्नई वाला तमिलनाडु में, तूतीकोरिन तमिलनाडु में, कंडला गुजरात में, ठीक है। इस तरह करके इसको याद रखिए। उसके बाद क्या है, तो ये कोच्चि केरल में, इंदौर तमिलनाडु में, पारादीप जो है वो कहाँ भैया, पारादीप उड़ीसा में, ठीक है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, मुर्मुगांव गोवा में, और ये काफ़ी फेमस फेमस जगह का नाम दिया हुआ है, ठीक है, मैंगलोर जो है कर्नाटक में, ठीक है। आगे जाइए। अब संचार के हिसाब से देखेंगे, सदी संदेशों का आदान प्रदान क्या कहलाता है, संचार कहलाता है, ठीक है। डाक सेवा, टेलीविजन, टेलीफोन, ये सब क्या है, संचार कहलाता है, ठीक है। अब संचार की कहानी दी हुई है, इस कहानी को आप चाहें तो पूरे पढ़ लें, कोई कहानी आपको खास मिलेगा नहीं, कहानी इसे जानने वाला है, ठीक है। यहाँ लिखा है कि पुस्तकों पुस्तक भी संचार का एक बहुत बढ़िया माध्यम है। तो क्वेश्चन पूछेंगे निम्न में से संचार का माध्यम है, ऑप्शन में कुछ और दिया रहेगा, एक ऑप्शन दिया रहेगा पुस्तक, तो पुस्तक लगाइएगा। पुस्तक भी क्या है, संचार, मतलब संचार मतलब क्या होता है, इन्फॉर्मेशन देना लेना, तो इन्फॉर्मेशन भी किताब से मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। अभी मैं संचार का ही काम कर रहा हूँ ना। भारत में संचार सुविधाएं अठारह सौ चौवन ईस्वी में डाक सेवा की शुरुआत हुई, वही जब रेलवे की शुरुआत हुई डलहौजी द्वारा, उसी समय डाक सेवा की भी शुरुआत किया। अठारह सौ सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में देश में डाक सेवा प्रारंभ हुआ, यह ईस्ट इंडिया कंपनी के ही then थे। और चौवन में भारतीय डाक विभाग की स्थापना हुई। तो डाक सेवा की स्थापना कब जरिए, सैंतीस में याद रखिए, डाक सेवा की स्थापना क्या हो जरिए सैंतीस में जरिए, और चौवन में डाक विभाग की स्थापना। ये दो चीज़ें जो है दोनों अलग अलग और जानना जरूरी लग रहा है, ठीक है। अब यानी कि क्या आप जानते हैं, जानेंगे तो शहरों में टेलीफोन द्वारा द्वारा राशन के समाप्त ना पढ़ाने के लिए शिक्षक घरेलू गैस और सिलेंडर एवं चिकित्सा आदि इत्यादि के लिए घर तक मंगाने और और बुझाने की सुविधा उपलब्ध है, ठीक है। इंटरनेट द्वारा टेलीफोन बिल, बिजली बिजली बिल भुगतान एवं ऋण ऋण भुगतान की सुविधाएं भी क्या है, उपलब्ध है।
आगे आ जाइए। अब यहाँ चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लिखा हुआ है क्या कि देश के आठ क्या बोलते हैं डाक क्षेत्रों में बांटा गया है देश को पूरे, ठीक है। और जो जिसमें आठ डाक क्षेत्रों में बांटा गया है, आठ गो डाक क्षेत्र है भारत में, और उसमें से प्रत्येक डाक क्षेत्र को अपना पिन कोड दिया गया है जो कि छः अंक होता है, पहला जो दो अंक होता है। और ये क्वेश्चन हमको लग रहा है कि आएगा इस बार, एकदम आएगा। देखिए तो याद रखिएगा डाक क्षेत्र जो है कितने ही भाई भारत में आठ गो है। आठों डाक क्षेत्र को कितना कितना अंक का कोड मिला, तो छः अंक का कोड मिला। पहला जो दो अंक होता है, है ना, पहला दो को अंक जैसे बिहार में आपका शुरू होगा चौरासी चौवन, है ना, तो उसके बाद आगे जो भी हो आपका दो अंक, ठीक है, है ना। तो, तो उस पहला जो दो अंक होता है वो क्या होता है भैया, या चौरासी तिरपन या चौरासी बावन, ठीक है। तो पहला दो दो अंक होता है वो क्या होता है, दो अंक शुरू के, है ना, पहला अंक जोन के लिए, पहला दो अंक जो क्या होता है, पहला अंक जोन के लिए और बाद के दो अंक, पहला अंक जोन के लिए और बाद का दो अंक, है ना, बाद का क्या होता है, दो अंक क्या होता है उप जोन के लिए, और अंतिम का तीन अंक जो होता है वो क्या होता है, डाकघर के लिए। तो मान के चलिए कि किसी का अगर नंबर है, है ना, कैसे मान के चलिए किसी का पिन कोड है ना, क्या पिन कोड है, तो याद रखिए one two three four five six, six अंक का होता है। तो पहला अंक क्या है, जोन है, और ये दोनों दो उसके बाद का दो गो जो अंक है वो क्या उप जोन है। उसके बाद अंतिम का जो तीन अंक है वो क्या है, तो डाकघर का निर्धारित करते हैं कि कौन से डाकघर के आपसे बिलोंग करते हैं। बिहार झारखंड पिन कोड की संख्या क्या है, तो बिहार झारखंड का आठ से शुरू है, ठीक है। जैसे मान के चलिए आठ होगा, आठ पाँच चार तीन दो एक, ठीक है। तो ये पहला अंक क्या हो गया, जोन, दो पहले दोनों अंक जो उपजोन, और ये तीनों अंक क्या हो गया, ये हो गया और उस डाकघर का कोड, ठीक है। तो यानी आपके एरिया में वो लास्ट का तीन अक्षर ही बदलते रहता है ज़्यादातर, देखिएगा। अब विभिन्न डाक चैनल देखेंगे तो राष्ट्रीय राजधानी चैनल होता है, राजधानी चैनल में देखेंगे तो पीली, अब वो छः विशेषकर राज्यों में है, तो छः बड़े बड़े राजधानी वाले राज्यों में, ठीक है। पीले रंग की पट्टियाँ से प्रेरित होती है, लिफाफा या पत्र सीधे नई दिल्ली पहुंच जाती है। तो राजधानी मतलब उसमें कोई भी लेटर वगैरह डाले तो कहाँ पहुँचेगा, सीधे वो पहुँचेगा राजधानी में पहुँचेगा, ठीक है। अब मेट्रो चैनल बोलेंगे तो यानी मेट्रो वाले शहरों में इसमें नीले रंग का पट्टी होती है, तो पीले रंग वाला राष्ट्रीय वाला में था और नीला नीले रंग किसमें था, मेट्रो वाला में था। ग्रीन चैनल जो था वो स्थानीय पिन कोड पिन कोड में अंकित अंकित होता है और ये हरे रंग के पट्टी में होता है। ग्रीन चैनल यानी कि स्थान वाला, अपने स्थान वाला होगा, लोकल या कोई क्या बोलते हैं उसको, लोकल या लेटर है, चिट्ठी है, ठीक है, जो भी है, ठीक है, वो हरे रंग के पेटी में उसको डाला जाता है। अब दस्तावेज देखेंगे, दस्तावेज मालूम है, दस्तावेज सरकार जो बहुत सारे विभिन्न पत्रिकाएं होती है उसको दस्तावेज कहेंगे। भारी चैनल देखेंगे, उसको व्यापारिक चैनल देखेंगे। आगे जाइए नीचे, तो लेकिन यहाँ लिखा है कि मोबाइल फ़ोन सर्वाधिक प्रचलित सेवा है, तो किसी भी संचार का सबसे प्रचलित सेवा कौन सा हो जाएगा, तो अभी वर्तमान में हो जाता है मोबाइल फ़ोन, किसी भी संचार के लिए वही तो सबसे ज़्यादा प्रचलित है ना। आगे आएंगे तो लिखा उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे की स्थापना हुई, तो रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे की स्थापना उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में हुई, ठीक है।
उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में इसका नाम बदल के रेडियो जो पहले नाम था इसका ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम, अब नाम रख दिया गया ऑल इंडिया रेडियो, उन्नीस सौ छत्तीस में नाम बदल दिया गया। और संतावन में इसका नाम जो है, और फिर संतावन में इसका नाम बदल के और आकाशवाणी नाम रख दिया गया, ठीक है। तो शुरू में इसका नाम था ऑल इंडिया रेडियो, उसके बाद इसका नाम पड़ गया क्या, आकाशवाणी, ठीक है, आकाशवाणी उन्नीस सौ संतावन बन गया, ठीक है। अब आएंगे तो उन्नीस सौ उनसठ के से आरंभ उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में इसे दूरदर्शन डी डी के नाम से जाना जाता है। रंगीन प्रसारण शुरुआत उन्नीस सौ बिरासी में, बिरासी ईस्वी में एशियाई खेलों में हुआ था, ठीक है। आगे आएंगे तो आगे देखेंगे, है ना। अब ये लास्ट आप लोग का एक दो पेज बच गया, इसको ख़त्म कर लेते हैं लोग, लगभग लगभग हो गया। अब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार देखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार देखेंगे तो क्या आप जानते हैं, जब कोई सामान एक दूसरे बाहरी देशों में से मंगाया जाता है या वहाँ भेजा जाता है, तो जब बाहरी देशों से अपने देश में मंगाया जाता है तो उसको बोलेंगे आयात। देखिए आयात और निर्यात मतलब क्या होता है, बस अंतर यही रहता है। आयात मतलब आएगा और निर्यात मतलब क्या होता है, बाहरी देशों को भेजा जाता है, यानी जब भेजेंगे तो निर्यात, यानी निकल कर जाएगा अपने देश से तो निर्यात, और आएगा तो आयात, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है दो व्यक्तियों के राज्यों तथा अथवा दो व्यक्तियों, दो राज्यों या दो देशों के बीच में होने वाले सेवाओं के क्रम को क्या बोलते हैं, व्यापार कहते हैं, ठीक है। अब वही व्यापार जो होता है जब दो देशों से होने लगता है तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। नीचे देखेंगे तो लिखा हुआ है जब निर्यात की तुलना में आयात अधिक हो तो तब उसे कहेंगे प्रतिकूल व्यापार संतुलन कहा जाता है। अब याद रखिए निर्यात मतलब क्या होगा, निकलेगा, ठीक है। आयात क्या होगा कि भैया आयात क्या होगा, आएगा, ठीक है। आयात मतलब आएगा, तो निर्यात क्या हो रहा है, यानी कि निर्यात की तुलना में आयात अधिक हो रहा है, यानी आयात क्या हो रहा है, आ रहा है ज़्यादा, है ना, बेचा रहा है कम, तब इसे क्या बोलेंगे, प्रतिकूल है ना व्यापार संतुलन कहा जाता है। दूसरी तरफ जब आयात जो है आने वाली की तुलना में निर्यात अधिक हो जाए, यानी आयात क्या है, है ना, आयात कम हो जाए और निर्यात क्या हो जाए, अधिक हो जाए, तो इसे क्या बोलेंगे, अनुकूल है ना व्यापार संतुलन कहा जाएगा। अनुकूल और प्रतिकूल में दोनों में अंतर है, ठीक है। अनुकूल तब कहा जाएगा जब आपका सॉरी सॉरी आयात जो होता है ना, वो आयात कम कर रहा है, यानी आ कम रहा है, बेच जाते रहता है, बेचिएगा तो क्या होगा, अनुकूल न होगा, बचिएगा तो आपके लिए अनुकूल है। और वही मान के चलिए कि बेच नहीं रहे, खरीद खाली रहा है, तो क्या बोलेंगे, प्रतिकूल बोलेंगे। अगला पेज में आ जाइए, अगले पेज में ये डाटा दिया है, कुछ नहीं इस डाटा में। अब यहाँ देखिए, भारत में आयात भी एशिया और ओशानिया में सर्वाधिक रहा है, ठीक है। तो आयात भी ज़्यादा से ज़्यादा किया है भारत, बाद में ये भारत में आयात भी एशिया और ओशिनिया से सर्वाधिक रहा है, ठीक है। अब भारत में, भारत से निर्यात की जाने, और ये क्वेश्चन जो है एट क्लास में दिया है, नाइन्थ क्लास में दिया है, हिस्ट्री में और ज्योग्राफी के दोनों क्वेश्चन आ जाता है, इसीलिए पकड़ना जरूरी है इसको। निर्यात की जाने वाली, यानी निर्यात मतलब क्या है कि यहाँ से निकल के जाने वाली वस्तु कौन सी है, तो पेट्रोलियम उत्पाद, रत्न आभूषण, रसायन वो है कृषि उत्पाद है, बहुत सारे अयस्क के खनिज, ठीक है। जबकि आयात है ना, आयात यानी आने वाली जो वस्तु है कौन सी है, तो पेट्रोलियम भी आता है हम लोग यहाँ, सोना चांदी उर्वरक रासायनिक जो होता है ये सब क्या होता है, आयात होता है, ठीक है।
कांडला जो होता है एशिया का पहला पहला निर्मित संवर्धन क्षेत्र स्थापित किया गया, ठीक है, एशिया में, ठीक है। तो कांडला में एशिया का पहला क्या है, तो निर्यात संवर्धन केंद्रीय क्षेत्र स्थापित किया गया। उसको देखेंगे तो कांडला जो सूरत बंदरगाह है, सूरत में एक्चुअली वो भी गुजरात में है, तो कांडला है ना, कांडला और सूरत, कांडला और सूरत गुजरात और सांताक्रूज महाराष्ट्र में, चेन्नई तमिलनाडु में, कोची केरल में, फाल्टा पश्चिम बंगाल। और ये फाल्टा वाले जो क्वेश्चन है खूब पूछता है, ठीक है। अगला देखेंगे तो विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में आ गया जी। अब आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर, फाइनली हम लोग का हो गया चैप्टर कंप्लीट। पहला क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में कुल सड़कों की लंबाई कितनी थी? देखिए कुल आ गया तो मतलब थ्री पॉइंट एट एट था, ठीक है, जिसमें से कच्ची था टू पॉइंट फोर टू और पक्की था वन पॉइंट फोर सिक्स, देख सकते हो। कुल लंबाई थ्री पॉइंट एट एट दोनों जोड़ देंगे तो। अगला क्वेश्चन लिखा है पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान कौन है, तो महाराष्ट्र है, ठीक है, याद रखिए पक्की सड़क के मामले में। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी सड़क एक एक वर्ग नहीं है, तो एक वर्ग नहीं है, स्वर्णिम त्रिभुज नहीं है, स्वर्णिम चतुर्भुज होता है, ठीक है। भारत में किन किन शहरों में मेट्रो की रेल सेवा उपलब्ध है, तो चेन्नई, कोलकाता, चेन्नई में, ठीक है। और याद रखिए कोई किसी भी तरह का अगर इसमें डाउट हो जाता है, क्योंकि ये टिक जो पहले से लगा रहता है, ये बच्चों को जो पढ़ाया जाता है उसमें से पहले से लगा के रखते हैं, तो अगर बाय the way गलत टिक लग गया हो या गलत बता दिया जा रहा हो तो आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं, क्योंकि कभी कभार मिस्टेक हो जाता है ना। चीज़ें मैं पीछे से पढ़ाते आता हूँ तो मुझे लगता है कि जो टिक लगा होगा वो सही होगा, उतना मैं उसको आप लोगों को सामने जो है आप लोग पढ़ रहे हैं तो उसको क्रॉस चेक करते रहिएगा। कभी कभार बाई मिस्टेक अगर गलती हो भी जाए तो कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडिया नाम दिया गया, तो कब दिया गया भैया, तो दो हज़ार पाँच में इंडियन एयरलाइंस को नाम बदल कर इंडिया नाम रख दिया गया, ठीक है। छः नंबर भारतीय अंतर्राष्ट्रीय जल मार्ग प्राधिकरण का गठन कब किया गया, तो उन्नीस सौ छियासी में हुआ। इंदौर पतन किस राज्य में स्थित है, तमिलनाडु में, ठीक है। आठ नंबर देखेंगे भारत में कुल कुल कितने डाकघर क्षेत्र हैं, तो आठ डाकघर क्षेत्र अभी तक पढ़ा है। देश में कितने विशेष का आर्थिक क्षेत्र विकसित हुए, तो सात आर्थिक क्षेत्र विकसित हुए। फल्टा विशेष विशेष आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है, कहाँ के फल्टी फल्टा जो है पश्चिम बंगाल का, ठीक है। इस तरह हो गया हम लोग क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। और कैसा लगा सेशन जरूर कर वीडियो को कमेंट करके बताइएगा। और यही वीडियो करते एंड, और फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।